हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी? मैं हरबीर सिंह आप सभी का आपके अपने स्टडी चैनल स्टडी 24 ऑफिशियल में दिल से स्वागत करता हूं। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यहां पर आपको सारी चीज़ें जेन्युइन मिलेंगी। और अगर आप टीचिंग लाइन से हैं तो यह चैनल आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है। तो साथियों, आज की इस वीडियो में मैं आपको काफ़ी इंपॉर्टेंट बातें बताने वाला हूं और एक ऐसे मुद्दे पर चर्चा करेंगे जो काफ़ी सोचने वाला एक विषय बन चुका है, जिस पर कोई जल्दी से विचार नहीं करता। तो साथियों, मैं बात कर रहा हूं भावी अध्यापकों के बारे में, उन अध्यापकों के बारे में जिन्हें राष्ट्रीय निर्माता कहा जाता है। ये वीडियो शायद आपने पहले देख ली होगी जिसके बारे में मैं बात कर रहा हूं, लेकिन अभी उसमें चौंकाने वाले कुछ अपडेट आए हैं और राजधानी के अंदर कुछ ऐसी घटना देखने को मिली है। साथियों, ये वीडियो आपको बिल्कुल चौंका देगी और क्या वीडियो है, क्या खबरें हैं, आप देखते रहिए। मैंने कुछ टाइम पहले एक वीडियो अपलोड करी थी कि अध्यापकों की जो दशा है Private schools में, उसके बारे में वीडियो बनाई थी और उसमें मुद्दा था कि चार पाँच हज़ार रुपये में, तीन चार हज़ार रुपये में कोई टीचर कैसे कमा सकता है, कैसे अपना गुजारा कर सकता है। हम एक अच्छे एजुकेशन की बात करते हैं, लेकिन उन अध्यापकों को दिन रात मेहनत करने के बाद कुछ भी नहीं मिलता। तो साथियों, आज एक जो कमेंट आया है उसने मेरी आंखें खोल दी और आपकी भी आंखें बिल्कुल खोल देगी। तो साथियों, इस कमेंट में क्या है, हालांकि जो इनका नाम है वो मैंने छिपा रखा है, हाइड कर रखा है, वो मैं पब्लिक नहीं करूंगा, लेकिन जो इसमें कमेंट आया है वो क्या है, मेरी भी तीन है और शुरू में पंद्रह सौ से किया था। ये बता रहे हैं कि जो अब सैलरी है इनकी तीन हजार रुपये है इस टाइम। आप समझ सकते हैं तीन हजार रुपये में ये काम कर रहे हैं आज के टाइम में, मतलब आज की महंगाई के अनुसार। स्टार्टिंग करी थी पंद्रह सौ रुपये से प्राइवेट स्कूल में, और साइन पता है कितने पे कराते हैं, आप देख सकते हैं उन्नीस हजार चार सौ पचास पे, उन्नीस हजार चार सौ पचास पे साइन होते हैं। और मतलब कोई बाहर से इंस्पेक्शन वाले आते हैं तो क्या बोलना पड़ता है, उन्नीस हजार चार सौ पचास हमारी सैलरी है और हमें मिलती है। और अगर ऐसा नहीं बोलेंगे तो क्या है कि ये कहां जाएं, कहां पे जॉब, जॉब करें।
तो ये एक सोचने वाली बात है कि तीन हज़ार की सैलरी में इनको बोलना पड़ता है, साइन करना पड़ता है उन्नीस हज़ार चार सौ पचास। साथियों, ये चीज़ें ये नहीं कि सिर्फ़ इनके साथ हैं, ये सुनने में मुझे बहुत पता चला था कि ऐसा होता है, क्योंकि मुझे विश्वास नहीं हुआ था कि ऐसी चीज़ें आप लोगों के साथ हो रही हैं और अध्यापक होकर ये चीज़ें सहन कर रहे हैं। आप समझ सकते हैं कि तीन हज़ार रुपए में कोई अपना खर्चा कैसे चला सकता है। हम बात करते हैं एजुकेशन सिस्टम, Private स्कूलों में जिस हिसाब से ये काम हो रहा है, ये क्या है, लूट मच रही है? तो ये बहुत गलत है। एक होता है कि स्कूल की इनकम बहुत कम है, उस हिसाब से वो बंदा जिसका स्कूल है वो उन्हें पैसे दे रहा है, वो भी देखा जाए कि हाँ उनकी इनकम कम है और वो ऐसे पचास हजार पे साइन नहीं करवा रहे। लेकिन आप समझ सकते हैं उन्नीस हजार चार सौ पचास पे साइन करवा के उन्हें तीन हजार रुपए दिए जा रहे हैं, तो ये कहां का जस्टिस है? उन स्कूल वालों को शर्म आनी चाहिए। ये क्या है, इससे अच्छा भीख मांगने लगे। अब बात करते हैं ये ये क्या है, उन स्कूल वालों की ये सीधी सादी गुंडागर्दी है और इन लोगों के बारे में गवर्नमेंट को जरूर सोचना चाहिए। और साथियों अभी रुको, कुछ टाइम बाद इस टॉपिक पर जल्द ही कोई स्ट्रिक्ट एक्शन लिया जाएगा। जो भी साथी जिन्हें लगता है आप पर्सनल मेरे नंबर पे मुझे बताएं, आपका नाम नहीं जाएगा, आप इंफॉर्मेशन दें किस स्कूल में क्या हो रहा है। तो साथियों उम्मीद करता हूं आप सहयोग जरूर करेंगे और जो ये चीजें हो रही हैं इसके खिलाफ आवाज उठाएंगे। तो good bye, take care, thank you, जय हिंद, वंदे मातरम।